Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने Economics की stretegy देखेंगे कि Economics को हम 20 days में कितनी आसानी से कंप्लीट कर सकते हैं। इससे पहले मैंने Accounts की stretegy आपको बताई जो कि रियल फैक्ट है, क्योंकि हम लोग क्रैश कोर्स में उतने समय में वो subject कंप्लीट कराते हैं, तो आप लोग भी घर पर बहुत आसानी से कर सकते हो। अगेन गाइस, Accounts में मैंने आपको बोला क्या था कि stretegy जो भी आप बनाओगे वो टाइम को कंसिडर करके बनानी है, यानी कि अगर आपने समय को नहीं ध्यान रखा, अगर आप अभी तक 15 मिनट, आधा घंटा, एक घंटा पढ़ रहे थे तो वो चीज़ नहीं रहेगी। आपको एक मिनिमम टाइम पीरियड subject को देना पड़ेगा विद टारगेट कि इतने समय में मुझे ये चीज़ कंप्लीट करनी है, तो, तो आप कंप्लीट कर पाओगे। लेकिन अगर आपने समय तो निर्धारित कर दिया कि 1 से 1.5 घंटा पढ़ना है, लेकिन क्या पढ़ना है यही नहीं पता, तो कंप्लीट नहीं होगा कोर्स। तो सबसे पहले हमें Economics में कितना समय देना चाहिए। Accounts में तो मैंने आपको बताया कि मिनिमम 2.5 से 3 घंटा देना है। Economics में कितना समय हमें एक दिन में देना चाहिए? 1 से 1.5 घंटा। अगर आप Economics पढ़ते हो 20 दिन के अंदर आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा। मैं कह ही नहीं रही कि भाई हर subject तीन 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 घंटा पढ़ना है या चार चार घंटा पढ़ना है, नो, 1 से 1.5 घंटा इनफ होता है Economics के लिए अगर आप लग कर पढ़ लो। 1 से 1.5 घंटे का मतलब ये है कि आपको कंसंट्रेशन के साथ पढ़ना है। आधा घंटा फ़ोन यूज़ करोगे और आधा घंटा पढ़ोगे तो नहीं चलेगा, सिंपल सी बात है। तो आपको पढ़ाई अगर करनी है 1 से 1.5 घंटा मिनिमम आपको अगर Economics में दोगे तो आप 20 दिन के अंदर अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हो, फुल कोर्स को, और जो 40 आउट ऑफ 40 का सपना देख रहे हो उसको भी पूरा कर सकते हो आसानी से। क्योंकि इस बार गाइस Economics इतनी आप लोगों के लिए आसान हो गई क्योंकि फुल कोर्स आ ही नहीं रहा है। फर्स्ट टर्म में 50% कोर्स है तो आप आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। सबसे पहले मनी एंड बैंकिंग, इतना छोटा सा चैप्टर है ना, लाइक क्या बोलूँ मैं इसके लिए, ये आप 2 दिन, मैं तो वैसे एक दिन में करा देती हूँ, बट आप लोग दो दिन, दो दिन में 1 से 1.5 घंटा डेली पढ़ोगे, 2 दिन के अंदर हंसते खेलते कंप्लीट हो जाएगा। साथ के साथ एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस करना, 15 से 20 मिनट आधा घंटा अपने एमसीक्यूज के लिए भी लेके चलना। तो फर्स्ट अगर आपने मनी एंड बैंकिंग को 2 दिन में आसानी से कंप्लीट कर सकते हो। सेकंड गवर्नमेंट बजट, पहले गाइस ये मैं मैक्रो के टॉपिक्स बता रही हूँ, ठीक है, यानी कि मैक्रो के चैप्टर्स। उसके बाद आता है हमारा गवर्नमेंट बजट, 2 दिन, एक दिन में हो जाता है वैसे ये चैप्टर, 2 दिन में आप बहुत आसानी से कर सकते हो। बैलेंस ऑफ पेमेंट बहुत छोटा सा चैप्टर है गाइस, 2 दिन में ये भी कंप्लीट हो जाता है। फॉरेन एक्सचेंज, ये सारे एक एक दिन के चैप्टर है। वैसे जब मैं कराती हूँ तो एक दिन के अंदर पूरा चैप्टर कंप्लीट हो जाता है विद सारी कंसेप्चुअल नॉलेज। लेकिन आप मान लो 2 दिन आपको लगते हैं क्योंकि सेल्फ स्टडी कर रहे हो, कोई चीज़ नहीं भी समझ आएगी, आप 2-2 दिन ले लो तो भी आपके ये चारों चैप्टर 8 दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएंगे बहुत आसानी से। उसके बाद आप उठाना अपनी इंडियन इको की बुक।
चैप्टर वन टू थ्री जो कि हमारे इंडिपेंडेंस से रिलेटेड है, हमारी इंडियन इकोनॉमी से पूरा रिलेटेड है कि कौन सी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी आई है, सब तीन चैप्टर है, दो दो दिन भी अगर लगाए तीन चैप्टर छः दिन के अंदर कंप्लीट। उसके बाद आता है गाइज आपका पॉवर्टी। पॉवर्टी चैप्टर एक दिन की बात है, आप अगेन मुफ्त में लो दो दिन, ठीक है, दो दिन के अंदर पॉवर्टी कंप्लीट कर सकते हो आराम से। ह्यूमन कैपिटल दो दिन में हो जाता है, रूरल डेवलपमेंट दो दिन में हो जाता है, तो दो दो दिन लगा के इसमें भी छः और ये भी छः, छः और छः बारह, बारह आठ, कितने दिन हो गए टोटल मिला के बीस दिन। बीस दिन के अंदर आप अपने Economics को पूरा कंप्लीट कर सकते हो विद एमसीक्यूज की प्रैक्टिस के साथ। तो अगर अभी तक आपने stretegy नहीं बनाई थी तो गाइज अब बना लो, टाइम टेबल बनाओ, उसको फॉलो करो और आप अपने कोर्स को आसानी से कंप्लीट कर पाओगे। आई होप सो गाइज आपकी ये हेल्प मिलेगी इस stretegy से। और कोई डाउट हो तो इंस्टाग्राम पर या फिर youtube पर आप पूछ सकते हो। Thank you.